तो आज हम discuss करने आले कि last 40 days बचे ये तो पता है सबको आप 31st December ऐसे सोचते हो तो बहुत टाइम है लगता है बट days में calculate करो हमेशा तो समझवाएगा 40 days ही बचे है तो last 40 days में अभी आपको क्या क्या करना है उसका discussion हम करने आले है तो जितने भी slides है तो हर slide में मैंने एक-एक point लिखे है वो मैं आपको पूछने वाली हूँ इस लाइक चेक लिस्ट आपको चेक करना है कि ये मैं follow कर रहा हूँ या नहीं ओके follow कर रहा है तो आच्छा नहीं कर रहा है हो तो करना पड़ेगा अभी आप जिस stage पे हो 40 days ये इस stage पे हो कि अभी तक impossible situation नहीं आई है अभी भी आपने start किया तो भी आप clear कर सकते हो ओके one ball 20 runs ऐसे वाली impossible situation नहीं है ओके अभी भी match आपके हाथ में है बट इसके बाद भी अगर आपने changes नहीं किये तो one ball 20 runs वाली situation आ सकती है फिर जून 24 के batch में वेटना है डिरेकी ओके तो याद रखो आज जो मैं points बता रही हूँ आज से ही आपको changes करने पड़ेंगे ठीक है ओके और उसको note down करने के लिए आपके पास कुछ तो notebook पे चाहिए तो first start करते है कि day wide self study plan ओके day wide self study plan prepare करना पड़ता है कितने students ने prepare किया है हाथ उपर करो day wide self study का plan prepare किया है ओके follow करना तो वह बहुत आगे का हुआ पहले तो plan किया है क्या नहीं किया है मतलब करना पड़ेगा ओके तो आपकी checklist start हो गई first plan करना पड़ेगा अगर किसी ने अभी किया है तो wrong planning किया है क्या check करो wrong planning के मैंने examples दिये है just to decide the number of hours this is wrong planning मतलब मैं 7 to 10 law करने वाली हूँ 10 to 10, 30 breakfast break फिर 10, 30 to 12, 30 मैं economics करूंगी फिर lunch break, then law, then math तो ऐसे just number of hours आपने किये तो वो भी wrong है second कुछ students क्या करते है कि आज उठने के बाल आज मैं decide करूंगा कि क्या करना है okay essay planning अगर है तो वो भी wrong है और कुछ students क्या करते है कि मैं मैं पहले one week का prepare करके देखता हूँ अगर वो follow हुआ, complete हुआ, तो मैं second week का plan करता हूँ तो ऐसे भी कर रहे हो तो वो भी wrong है and third category मैं planning ही नहीं है कुछ okay, तो ये तीनों चीज़े अगर आप कर रहे हो तो ये बन करना है आज से and correct plan कैसे होता है, उसके दो methods है आपको पहले check करना होता है कि आपके हाथ में दिन कितने बचे है and कितना syllabus बाकी है so syllabus upon number of days करने पड़ेंगे न okay, जो लोग weekly plan बनाते है कि one week में ये ये करेंगे, फिर next week का देखेंगे तो ऐसे next next week कब खतम होगा पता ही नहीं तो वो wrong हो गया, correct so अभी हम last 40 days में है, तो उसमें मैंने 12 days क्यों लिये देखो क्योंकि हमारी 2nd December से full syllabus की test series है उसके 12 days है so जो भी syllabus बाकी है divided by 12 days करके ही खतम करना है आपको and अगर नहीं खतम हुआ तो option क्या है? 18 December के बाद जो time है उसमें खतम करना है तो आपको per day कितना करना पड़ेगा वो समझेगा तो अभी वो जो syllabus आपको लेना है 12 days में divide करने के लिए आपके पास दो options है कि आप number of questions count करो total हर topic के हर subject के तो total number of questions अगर 480 आ गये 4 subjects के मिला के तो 480 आपान 12 तो per day कितने questions आ रहे है 40 questions around तो 40 questions daily के होने चाहिए ओके और अगर chapters से करने वाले हो तो number of chapters for example 40 chapters है 10 10 in each subject तो 12 days divided by 40 ठीके तो आपको कितना per day कितने chapters करने पड़ेंगे वो समझ में आ जाएगा तो यहाँ आपन number of chapters divided by 12 days ही करने पड़ेंगे नहीं यहीं करेक्ट है 12 days upon number of chapters ही करेक्ट है 12 दिन में उतने chapters खतम करने है न आपको अब ही आपके लिए कौन सा easy जा रहा है चाप्टर से तो देखो और easy example लेती हो तो समझेगा अगर six ही chapters बाकी है तो 12 upon six मतलब एक chapter के लिए दो दिन मिल रहे है अब ही 12 upon 40 कुछ तो point में आएगा न zero point something मतलब एक दिन भी नहीं है पूरा एक chapter खतम करने के लिए इतलिए वो 12 divided by number of chapters ही correct है ओके बट अभी मुझे बताओ कि आपके सारे topics थोड़ी ही बाकी होंगे जो topics बाकी है उतने ही लेने है आपको अभी हम generally क्या करते है सिफ difficult important questions लेते है तो difficult important questions की total लेना है इसमें से कोई एक method इस correct method ये समझ में आ गया daily का plan केसे लगाना है either chapter wise करो या questions wise करो फिर आपका जो planning है फिर वो correct है कि morning में क्या करना है afternoon में क्या करना है evening में क्या करना है वो decided होना चाहिए हर रोज change नहीं करना है आप जब classes को जाते हो college में जाते हो change होता है क्या हर रोज आज account morning में हुआ कल afternoon में है नहीं change होता है तो वो आदत लग जाएगी कि 8 बजे ना मतलब accounts ही लेना है as good as एसे समझो आप class को ही जा रहे हो 8 to 10 अकाउंट कर रहे हो मतलब 8 to 10 class है आपका ओके सो ये question wise या chapter wise scheduling and second hours decide करके रखो वो सब fix होना चाहिए breakfast का time, lunch का time, dinner का time and sleeping time ओके ये बताओ किसका किसका fix है या कभी आज 12 बजे सो गए कल 2 बजे सो गए मैं एक web series देख रहा था हाथ उपर करो कितने student का fix timings है एक क्या लगता है आपको fix timing होना चाहिए कभी भी कैसे भी आज 2 बजे ही lunch किया कल 12 बजे ही कर दिया तो वो fixing आप कर सकते हो ये checklist का दूसरा point हुआ first point क्या था daily schedule and second timing fix करते जाओ ये बहुत कुछ difficult बता रही हूँ क्या मैं impossible वाले छोटे छोटे ही changes करने है बट result इसका बहुत बड़ा आने वाला है पिक्स टाइम करने के लिए आधा घंटा इधर उधर हुआ तो भी चल सकता है because of some genuine reasons बट बहुत ही variety नहीं होनी चाहिए हर दिन की तो ये चीज़े कर लो next अभी subject right पहले बताती हूँ केसे पढ़ना है first is account तो account में ICI का module के सारे illustration exercise questions आपको solve करने है five times main exam तक अभी तक आपके तीन बार solve करके होने चाहिए कितने students के हो गए है तीन बार हाथ उपर करो एक, दो, तीन कुछ-कुछ chapters के हुए है एक-एक बार ही हुआ है ओके, दो बार हुए है बिना देखके ओके, सो total आपको five times करना ही पढ़ेगा ओके, सो checklist में अगर इसका answer no है तो आपको ये करना है and आप अभी five times केसे करोगे at least five नहीं तो three times तो कर लो अभी दो times पहले हुआ रहेगा ना अभी three times कर लो तो total five times हो जाएगा and again all illustrations क्यों? क्योंकि सारे illustrations अलग-अलग है exercise के questions भी अलग है तो वो आपने cover कर लिए तो बहुत variety cover होती है and then RTP, MTP, past papers भी करने हैं बट उनमें से सिफ unique questions ही करने हैं वो list मैं आपको दे रही हूँ daily ओके, group पे डालते जाऊंगी मैं कि unique questions ही सिफ करने है उसके और वो भी five times होने चाहिए अगर किसी का अभी तक start ही नहीं किया है पढ़ाई तो minimum module तो करते जाओ five times above 40 आ जाएंगे ठीके, but solving करना required है, reading नहीं and solving कैसे करोगे third point, checklist में check करो with timer, कर रहे हो क्या ये with timer solving कैसे time लगा रहे हो शेयर हाँ, सो घर पे solve करते वग भी और कोन कर रहा है, timer लगा के solving दो बाकी के students क्यों नहीं कर रहे है timer लगा के solving आज से आपको करना पड़ेगा ओके exam में blank होना because of time pressure so time का pressure क्यों आता है क्योंकि first time experience कर रहे हो daily की आदत नहीं है जिस चीज के आदत होती है उसका tension आता है two wheeler रोज चलाते हो कितने students चलाते है two wheeler आपको tension आता है बड़ जो first time चला रहा है उसको क्या होगा tension आएगा ओके so कौनसी भी चीज हम life में first time करते है तो tension आता है जिसकी आदत है उसका tension नहीं आता है so ये timer लगा के solve करने की अगर आपको last 40 days की आदत है तो वहाँ पर tension आएगा क्या बताओ so ये बहुत important है again easy technique है बहुत time consuming भी नहीं है timer लगाने के लिए एक second लगता है ओके बट कितने students कर रहे हैं देखो सिफ दो students का हाथ उपर आया उनके हम mark सुनेंगे क्या कितने हैं कितने accounts में mark share 57 54 देखा आपने result ओके और च्रेयस तुमने solving module का किया था एक बार किया था और क्या questions solve किये थे हाँ ओके तो वही कर रहे है जो rankers होते हैं वो ये जो मैंने सारे techniques लिये है वो rankers के interviews से ही लिये है कि वो क्या कर रहे है वो आप करोगे तो आप भी ranker बन जाओगे so second point checklist का कि timer लगा के solve करना है timer के से लगाना है बताओ 3 hours के 180 minutes उसमें से 10 minutes हम निकालते हैं वो first page fill up करने के लिए लगता है मतलब writing के लिए 170 minutes सी मिलते है divided by 100 marks मतलब 1.7 minute है per mark so 10 marks का 17 minutes में 20 marks का 34 minutes में question होना चाहिए so chapter देखके question देखके आपको समझ में आ जाएगा roughly on an average 10 marks का होगा 12 marks का होगा into 1.7 करके timer लगा के ही solve करना है without timer आपने कितना भी solving क्या उसका फायदा नहीं होने आना next point is mark important questions for last day revision कितने students ने किया है marking last day revision के लिए 2 topics के हुए है विश्यात उपर करो 1 2, 3, 4 5, 6 so एक भी topic का नहीं हुआ marking एसे कोन है किये है मतलब तो वो आपको complete करना पड़ेगा reason क्या क्यों mark करने important questions correct क्योंकि आपको time नहीं रहेगा each and every question करने के लिए correct so important questions जितने होंगे उतने ही आप कर सकते हो so यह important questions mark करने है वो आपके module से question bank से करोगे true और false के भी important mark करने है यह note down करो ओके यह याद रखो true और false में अपने marking नहीं किया है तो क्या होगा each and every true और false करने वाले हो last देखो exercise के हर एक question का अभी मैम true और false किया ही नहीं है तो उसका important mark करना तो बहुत दूर की बात हो गई ओके full syllabus के test के पहले ही true और false करना है आपको 18 December के बाद नहीं true और false seriously low आप नहीं कर रहे हो मतलब जो scoring है वह ही नहीं कर रहे हो हम तो वैसे ही करते थे जो scoring है वो पहले कर देते थे 2-2 marks, 12 marks वहाँ पर easily आ सकते है ओके तो उसका भी marking करना है and next theory questions जो है उसमें keywords underline करो but woke up करना है theory questions का aim में ये सब होने के बाद ओके and revise theory topics if needed ये जो लिखा है तो वो for example bank reconciliation statement एक topic लिया हमने उसकी अगर theory आपको याद आ रही है तो आप directly question solving पे जाओ second example consignment topic आपको लग रहा है कि नहीं पहले entries revise करने चाहिए and then sums solve करने चाहिए तो उस case में ही theory पढ़ो उसकी मतलब पहले entries revise करो and then sums को जा आपको लग रहा है कि इसकी theory पढ़ने की जरूरत नहीं है directly sum solving हो जाएगा तो directly जाना है ओके समझ में आ गया अगर किसी topic के आपको theory revise करनी है तो मुझे बताओ each and every word पढ़ोगे क्या आप फिर क्या करोगे जितना questions के लिए required है उतना ही theory पढ़ना है तो उसका भी marking करके रखना पढ़ेगा करें तो अभी study करते वक ही आपको उसका भी marking करना है कि bill of exchange topic के मुझे सिर्फ journal entries देखने कंसाइनमेंड के सिर्फ journal entries देखने बाकी introduction का paragraph वगरा पढ़ने की जरूरर नहीं है तो ये भी याद रखो तो revise theory and then question solving with timer and books भी बताए मैंने कौन से करने है ठीक है and give two full syllabus test तो ये must है without writing test series आप directly main exam में नहीं जा सकते हो institute के mock test भी होते है वो भी आपको लिखने है so do test full syllabus के उसी time में alternate day में आपको लिखके जाना है मतलब ये night practice हुई before one day match वहां का जैसे environment होगा उसकी practice करके ही आपको exam के लिए जाना है this is very important next law subject law में read word दिख रहा है क्या किदर आपको read word ही नहीं है कहां पर भी और वो हम कर रहे है reading करना ही नहीं है law में अभी stage पे last 40 days में last 40 days में क्या करना है recalling okay and recall नहीं हुआ तो read करना है हम सिफ read ही करते है हम recall करके देखते ही नहीं है okay so first checklist point you need to do question answer solving practice for five times again question answer solving practice कितने students ने की है हाथ उपर करो so mainly अभी आपको question answers की ही practice करनी है सिफ concepts अगर आप read करोगे तो नहीं होने आला है okay आपको concepts read करने है तो वो आपको fast करना पड़ेगा उसके लिए आपके पास short notes है क्या short में किया हुआ notes कुछ से निकालने की जरूरत नहीं है जो भी main content होता है उसको ही highlight करो ना वही short notes हो गए और वो fast पड़ने है storybook जैसे and maximum time देना है आपको question answers के लिए क्योंकि जब आप question answers करते हो automatically जो थेरी में है वही content होता है ना उधर भी answer में वो revise हो ही रहा है आपका question answers क्यों करने है reason समझो जब आप सिर्फ notes करते हो तब बहुत सारे चीजों की practice ही नहीं हो रहे exam में थेरी paper के आपको चार steps करने होते है क्या करते हो first up question reading reading सबको आता है बचपन से second read करने के बाद interpret करते हो क्या पूछा है exactly interpretation में problem आता है क्या कि समझा ही नहीं क्या पूछा था नहीं आता है कुछ कुछ questions में ही आ सकता है third interpret हो गा है समझा मुझे question क्या है क्या पूछा है फिर third step आप क्या करते हो recall करते हो answer and recall होने के बाद दिखते हो fourth is writing so in charge step में से कहां पर problem आता है recalling so practice किसकी करनी है हमें recalling एक बार recall हो गया word तो मैं मुझे लिखने कोई नहीं आ रहा था sk से लिखना है वही याद नहीं आ रहा था ये तो नहीं होता है recall होने के बाद लिखने को आई जाता है so बाकी तिन steps आते है आपको reading आता है, interpretation आता है, writing आता है, सबको आता है फिर highest score किसका आता है, जिसको recall हुआ है answer so maximum recalling की practice करनी है इसलिए मैं question answers करो बोल रही हूँ अभी ये जो 4 steps मैंने बता है उसमें से interpretation की practice होगी जब आप notes revise करते हो तब नहीं होगी, question interpretation की practice नहीं होगी so recalling की practice भी नहीं हो रही है क्योंकि उस question के लिए exactly कितने provisions लिखने है ओके, वो नहीं आपको आ रहा ना notes से, so notes से आपको क्या होगा concept समझ में आ जाएगी concept recall हो जाएगी but वो question interpret करके उसका exact answer कितना लिखना है 3 marks के लिए तो कितना लिखना है 5 marks के लिए तो कितना लिखना है वो सब question answer practice से ही होने आला है ओके, so अभी भी आपको क्या करना पड़ेगा question answers की practice अभी से भी start कर दी तो भी चलेगा फिर आपको लगेगा मैम इतना time नहीं है हमारे पास तो उस case में आपको क्या करना है? rough में लिखना है पटा-फट या rough में words भी लिखे तो भी चलेगा keywords और बाकी orally recall करो बट खुद से answer try करो हमें confidence कर बाता है बताओ जब आप खुद से question solve करते हो और जब आपका answer tally होता है उनके answer के साथ तब confidence आ जाता है करें? आज भी papers में आपको जहाँ पर out of marks मिले? हाँ यह एक topic अच्छा हुआ है इसमें अच्छे marks मिले है करें? सो confidence मुझे बताओ notes पढ़के आता है क्या आपको? short note पढ़के confidence आ गया पाँज बार पढ़ लिया नहीं आता है confidence तभी आएगा जब आप खुद से recall करोगे और वो words match हो जाएंगे उसमें अभी मैं directly recall कैसे होगा हमें answer यह doubt होगा आपका? करें? so stages में जाना पढ़ेगा आपको first stage तो यह है अगर वो case study based question है तो उसका conclusion correct आ रहा है क्या देखो? क्योंकि conclusion wrong है तो directly 0 marks मिलते हैं यह first stage second stage conclusion मेरा correct आया तो में जो answer मुझे recall हो रहा है general language में होगा obviously तो वो तो at least correct है ना मतलब reasoning में जो लिख रही हूँ वो भले ही general answer में है बट थोड़ा बहुत तो same ही है ना meaning same निकल रहा है ना and then third stage conceptually मतलब समझा है आपको आपका अगर general language में आ रहा है सिफ problem किज़र है टेकनिकल लेंगवेज यूज करना तो वो practice से आप टेकनिकल लेंगवेज तक जाओगे ओके वो highest stage हो गई but at least आप इतना ensure कर सकते हो last 40 days में कि मेरा conclusion correct आ रहा है and जो मैं answer लिख ले हूँ वो थोड़ा वह general है बट उससे related ही लिखा है सिफ ये examiner consider करता है उसको भी समझता है कि इसको concept समझी है सिफ इसने technical language नहीं लिखी है ओके तो थोड़े बहुत तो marks मिल ही जाएंगे इसे थोड़े थोड़े हर question में मिलके pass हो जाओगे आप वो technical language के लिए इतना डरते हो कि वो language नहीं आ रही है ठीक है वो last stage है at least conclusion and general language में तो correct आ रहा है क्या उतना तो देखो check करो ठीक है जो chapters आपके लिए easy है उसके लिए फिर try करो technical language तीन steps में जाओ अगर आप दो steps correct पे हो conclusion correct आ रहा है general language आ रही है तो try करते जाना कि keywords आने चाहिए answer में वो last stage है keywords important कितने student ने mark किये है law में question answers में 1,2,3,4,5 3,4,5 and important questions mark किये है क्या कुछ students ने किये है जिनोंने नहीं किये note down करो यह आपको करना है क्या क्या करना है उसकी list बनाओ law के भी आपको important question mark करने पड़ेंगे so law में important question कौन से आएंगे जिसके आपको below 50% points recall हो रहे है या जिसके conclusion wrong जा रहे है वो important questions है जिसका answer आपको above 50% 60-70% भी आदा रहा है तो वो फिर से revise मत करो उतना आ जाएगा ना 100% recall होना difficult है कुछ questions के हो सकते है ठीक है below 50% recall हो रहा है तो बहुत कम recall हो रहा है वो आपको फिर से revision के लिए रखना पड़ेगा जिसमें conclusion ही wrong जा रहा है law daily करना पड़ेगा recalling practice law daily कितने students कर रहे है उसमें daily में आप क्या करते हो recalling practice है हाँ हाँ ओके और writing solving कितने students सिफ रीडिंग कर रहे थे law का नहीं recalling कर रहे थे ओकी इसके लिए भी questions आपको कहां से लेने है same module past RTP, MTP, past papers ओके अभी BCR, part BCR भी होता है law के साथ और उसके writing skills के सिर्फ format देखे है ते कितने students है good so format देख क्या आ गया क्या लिखने को नहीं so अभी 12 days है 12 days में क्या करना है हर रोज एक-एक format लिखना है 10 to 15 minutes लगते है so 10 to 15 minutes निकालो यह बहुत required है तो ही law का score आपका above 40 जाने आला है ओके इसमें writing skills में मैं बताती हूँ easy वाला part कौन सा है resume writing formal letter mail formal mail writing ओके यह तीनों easy है note making and precede okay जो article लिखना article writing and report writing इसमें क्या problem हो सकता है कि जिस subject पर article पूछा है वो subject ही मुझे मालूम नहीं है उसके बारे में कुछ भी नहीं पता है तो मुझे बले ही English आता हो grammar आता हो vocabulary अच्छे है बट उस subject के बारे में नहीं कुछ पता नहीं है तो मैं article नहीं लिख सकती तो आपको marks बढ़ेंगे ऐसे लग रहा है क्या yes so 12 days में दो दो बार भी हो सकते है 6-6 days में and again 18 December के बाद का जो time है उसमें भी 12 days है उसमें भी फिर से solving करना है आपको 10-15 minutes से निकालने है but बहुत result change होने वाला है कितने students ने की थी writing skill की practice की थी एक-एक format लिखके एक-दो, तीन and grammar की भी practice चाहिए सबकी solving practice ही करनी है मतलब in short recall keywords of communication topic communication topic में आपने observe किया होगा कि वही questions repeated आते है so उसके सिब keywords underline करके वो recall करते जाओ ठीक है BCR भी आपको daily करना पड़ेगा BCR में daily क्या-क्या करोगे बताओ एक writing skills का आगया फिर थोड़ा grammar करना है and vocabulary थोड़ी-थोड़ी हर रोज करनी है एक दिन में बैठके करना है क्या नहीं तो ये रोज थोड़ा-थोड़ा divide करो अगें जितने भी questions है जितने भी vocabulary के words है वो divided by 12 कर दो ठीक है और इसके भी test लिखने test चारो subject की compulsory लिखने कुछ students क्या कर रहे है कि सिर्फ law difficult जा रहा है तो उसके test लिखते है math difficult जा रहा है तो सिर्फ उसके test लिखते है तो इसा मत करो ओके चारो subjects के test लिखो दो बार लिखो फिर में इन exam में जाओ ओके directly उधर net practice नहीं करने है वो testing नहीं करना है institute का directly फिर जून में है next test ये test खराब गया तो इधर immediately 12 से है जो भी गड़बड की है आपको improve करने के लिए next test है ओके सारे subject के test लिखो इससे क्या-क्या फायदा होगा aggregate समझेगा हो रहा है क्या नहीं 200 के अब आओ alternate day में revision हो रही है या नहीं ओके आप एक ही subject का test लिखोगे तो उसके पहले 3-4 दिन पढ़के आ जाओगे ओके फिर 3-4 दिन पढ़ने के बाद तो अच्छे ही marks आने वाले है तेर दिन पढ़के देखते हैं ना कितने marks आते है वो actual testing हुआ ओके and patience 8 दिन का जो energy accounts के paper के लिए है वो economics तक रहने चाहिए same energy तो वो भी practice होती है and again 2-5 वाला timing वो सब की भी practice होनी चाहिए ओके इसलिए सारे subject के test लिखो जो आपको subjects confident हो तो track करो ना 70-80 अब हो आ रहे है क्या उसमे ठीक है तो वो aggregate क्या करेगा improve करेगा ना और next math math में कितने students ने timer लगा के solving practice की है so आज से start करो क्योंकि timing का issue आ रहा है न एक minute में ही एक question complete करना है and important question इसके भी mark करने पड़ेंगे for last day revision वो केसे mark करोगे important questions हाँ कहां से नहीं केसे पहले तो module करना है complete and module हो गया होगा तो tax month publication जैसे जिसमें question bank है past papers and MTPs के question covered है जिसका answer ही नहीं आया या wrong answer आया तो उस case में आपको क्या करना है यह students नहीं करते है बिल्कुल भी बट यह करना चाहिए कि for example मैंने C answer निकाला है and actual answer a है तो a क्यूं करेक्ट है उसका reasoning अगर आपने वहाँ पर ही लिखके रखा तो next time revise करते है वाग easy जायेगा न क्योंकि next time हम फिर से C निकालेंगे and फिर से यह गलत क्यूं आया फिर A फिर क्यूं A correct है तो double time जायेगा न so बहाँ पर लिखके रखो क्यूं A correct है so next time क्या होगा time बचेगा okay so वो reasoning लिखना बहुत important है या question का answer ही नहीं आया आपको इसके रखो वो बहुत important है क्योंकि next time आप revise करते हो उतना ही revise करने आले हो and फिर यह कैसे A आया फिर से time जायेगा okay so यह एक करो solving practice एक बार करके नहीं होने आला है यहाँ पर भी बहुत बार practice करनी पड़ती है वही वही questions करो but बहुत बार four times लिखा है मैंने formula bank कितने students ने prepare की है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, okay good so formula bank की है and आगे भी है revise it on daily basis daily basis पे revise कर रहे हो क्या कर एक, okay so यह भी daily basis पे revise करना है ma'am क्या करना है daily basis बट यह सब 10-15 minutes वाले ही काम है 10-15 minutes में writing skill है यह revise करने के लिए कितना time लगेगा 10-15 minutes, okay but करो revise इससे क्या होगा अगर आपको formula ही याद नहीं आ रहा है paper में, गया वो question and daily revise करोगे तो ही correct formula याद आएगा न okay, so यह scoring वाले marks है मतलब हमारे time में तो एसे कोई भी students नहीं रहते थे कि formula याद नहीं आया क्योंकि वो daily revision के आदत ही रहती थी okay, so formula bank prepare करके उसको daily revise करो उसका भी timing decide करके रखो कि for example tea break में, 4 बजे tea break के time formula revise करने मुझे एसे अगर timing decided है तो ही वो daily revise होगा नहीं तो रात को याद आ जाएगा रहे, आज किया ही नहीं okay, so कौन सा भी timing decide करके रखो but time decide किया है तो ही वो regularly होने वाला है, correct? and again test लिखने है इसके भी, इसमें और एक चीज में बता रही हूँ कि अगर आपको कौन से topic बहुत difficult जा रहे है, तो वो मत करो okay, सिर्फ maths के लिए मैं बता रही हूँ आ, ऐसे एक दो topics ही वो भी, okay, for example, कौन सा? हाँ, derivatives वाला, okay, but उस case में बाकी topics आपको strong करने हैं, जो भी topics कर रहे हूँ वो strong करो, फिर 2-3 topics नहीं किये तो भी, चलेगा next is economics DC के, इसमें short notes है क्या आपके पास? क्योंकि short notes फटा फट revise करने पड़ेंगे, अगर नहीं है तो prepare नहीं करना है अभी, highlight करते जाओ, नहीं तो किसी friend का zero flow, यहे क्या check करो, वो revise करना है and mcq practice बहुत करनी होती है इसकी, ओके, अथरवक इतनी mcq practice की थी? ओके, कहां से? ओके, तो वो timer लगा के solve किये थे या? ओके, ओके, तो and revision, notes की revision? हाँ, हाँ, and then directly mcq, हाँ, हाँ, ओके, and important questions mark किये है, so important questions mark करने पड़ेंगे न, last day revision देर दिन में 200 questions नहीं हो पाएंगे, ओके, तो एक चीज़ important questions mark करो, again कैसे, जो wrong गया वो, या जो आया ही नहीं, ओके, last time के test में पता है, 80 out of 80 का highest था, so ये बहुत scoring subject है, economics, इसमें आ सकता है, out of up को, mcq solving practice कितने students ने की ही नहीं है, बिल्कुल नहीं की, मतलब कर रहे हैं, ठीक है, ओके, कितने students की तीन बार हो गई है, एक, दो, तीन, दो बार कितने students की हुई है, एक, दो, तीन, ओके, बाकी सब एक बार वाले, ओके, ठीक है, बट और दो तीन बार तो होई जाएगी न, दोन test के लिए, and then, 18 December के बाद, इस practice के टाइम आप क्या करने वाले हो, important questions का marking करो, ओके, तो, one and half day में आपका revision हो जाएगा, उसका, short notes किसके पास नहीं है, economics के, सब के पास है, okay, so subject wise technique समझ में आ गए क्या, सब को, okay, कुछ subjects को आपको बहुत strong करना पड़ेगा, जो आपके favorite है, उसमें आपको about 70, 75 target करना पड़ेगा, okay, क्योंकि वही aggregate के लिए help करने वाले, and जो weak subjects है, उसमें 50, 55 का target रखना है, 40 का target किसी में भी नहीं रखना है, okay, उससे aggregate नहीं बनता है, and हम जो 40 के लिए try करते है, goal, तब exact 40 आने वाले हैं क्या, नहीं, 10, 12 में देखा होगा, आपने 95%, 98% के लिए target किया, तब जाके 90 वगरा आ गए, so 40 के लिए target करोगे, तो कितने हैंगे, 40 के नीचे, so 55 का target रखो, 70 आपको चाहिए actual में, तो 80, 90 का target रखो, okay, किसी ने भी छोटा target नहीं रखना है, 40 वगरा, subject wise में किसी को कुछ doubts है, okay, अभी daily routine में क्या-क्या success मंदराज, follow करने हैं, वो check करो, यह आप करते हो, क्या देखो हूँ, keep motivated yourself all the day, think positive, and have self confidence, AQ student हाँ बोज रहे हैं, वाकी सब ना बोज रहे हैं, so यहाँ पे गलत जा रहे हैं ना फिर हम, so motivated कैसे रहोगे, so हरे का अलग-अलग होता है, okay, but motivational videos देखके नहीं होने आला हैं, okay, वो temporary motivation होता है, so permanent all day motivated रहने के लिए, आपको क्या करना पड़ेगा, हाँ, हाँ, करे, करे, आपके जो heroes, cricketers, players, जो आपको favorite है, जो आपके लिए heroes है, role model है, हाँ, वो all day motivated होते हैं, क्या या नहीं, क्या लगता है आपको, every day, all day, they are motivated, नहीं रहते हैं, रहते हैं, रहते हैं, every time they are motivated, okay, कौन से भी field के देखो, singer, players, politicians, जो भी है, okay, so motivated वो all day कैसे होते हैं, ये तो सब आप correct थी बता रहे हो, exercise करना, pressure, mind रखना, meditation करना, वो है, आगे points वही है सब, क्या, क्या, और एक ऐसे कुछ तो strong point चाहिए न, जिसकी वाज़े से हम all day motivated रहेंगे, हाँ, वो positive thing करना, करें, हाँ, उसमें song, मतलब motivational song सुनके, बट वो भी नहीं लगता, आपको temporary है, आपको दिन बर किसके बारे में सोचना पड़ेगा, हाँ, अभी थोड़ा थोड़ा correct बता रहे हो, दिन बर किसके बारे में सोचना पड़ेगा, आपका goal, वो priority पे चाहिए, तो आप motivated रहते हो, ओके, for example, विराट कोली, cricket player, उसका example लो, दिन बर वो क्या सोचते हैं, कैसे improve करना है, कैसे improve करना है, कैसे improve करना है, full focus, हमारा कैसे होता है, सब काम होने के बाद, time मिला तो पढ़े, इंस्टाराम देखके हुआ, घुम के आ गए, web series देखके हो गई, ये सब होने के बाद, पढ़ाई, उनका वैसे नहीं होता है, सभी को आप observe करो, जो भी उनके, उनके field में top पे है, hard work बहुत है, so वो all day motivated कैसे होते हैं, उनके दिमाग में सिर्फ एक ही चीज है, so last 45 days, आपके दिमाग में कुनसी चीज होनी चाहिए, pass होना है, CA foundation में pass होना है, सिर्फ pass नहीं होना है, और actually, अच्छे mark से pass होना है, about 300 कैसे जाएगा score, आप ही goal नीचे ला रहे हो, आपको 12 में about 70% थे सबको, correct न, about 60 तो थे सबको, हाँ, तो अभी कैसे goal आपने 50% का कर दिया अचाना, capacity 60, 70 अब आउ की है, फिर आप क्यों goal 50% रख रहे हो, goal पहले बढ़ाओ, और वो goal आपको दिमाग में 24 hours होता है, क्या देखो, बार बार आप कितनी बार सोचते हो, कि 300 अब आउ केसे आएगा, 300 अब आउ, मतलब पागल वनना है उस goal के लिए, तो ही result आता है, पता होगा आपको, बहुत पीछे लगना पड़ता है, बहुत hard work करना पड़ता है, तो all the time आपको यही सोचना है, तो आप motivated होगे, उम्झे hard work करना है, कहाँ पर यहाँ पर गलत जा रहा हूँ, उम्झे वो improve करना है, करना ही है, करना ही है, तो ही आप आगे जाओगे, और मैं कर सकती हूँ, जैसे positive thinking का, आपको continuous सोचना है, कर सकते हैं, कर सकते हैं, negative thought आया तो, negative to positive, कैसे convert करना है पता है आपको, यह करना ही पड़ेगा, ओके, यह भी बहुत सारे interviews में, मैंने देखा हैं, वियान वीराट कोली के interview में भी है, कि self-confidence सबसे important होता है, सबसे important, and positive thinking, इससे miracles हो सकते हैं, इसा sentence था उसका, self-confidence नहीं है, तो भी miracle होता है कि नहीं, क्या हो जाता है देखो, और एक self-confidence की वज़े से, आप कहां पे जाते हो, तो ही आपका concentration होगा, करें, और वो बाकी लोगों से, outer side से नहीं आने आला है self-confidence, वो आपको ही लाना पड़ेगा पता है, self-talk आप क्या कर रहे हो, उसके उपर depend रहता है, देखो self-confidence, अगर self-talk आप negative करते हो, कि यह मुझे नहीं हो पाएगा, मुझे recall होगा, ऐसे जब thinking हो जाता है, तो self-confidence down होता है, जब आप खुद के साथ कैसे बात करनी चाहिए, मुझे आने वाला है, मुझे recall होने वाला है, अगर मुझे नहीं आया, तो at least thank God, test की वज़े से समझा मुझे, कि मुझे नहीं आ रहा है, तो अभी आगे के test में, मुझे यह changes करने है, ओके, वैसे हुआ, जो भी guidance उनको दिया था, checkers ने, वैसे वैसे वो improve करते गए, और हो गया, आप भी improve करो, आपका भी result change होने वाला है, ओके, so tension नहीं लेना है, कि test में marks कम आ गए, ओके, net practice में अगर यह लो, first ball पे out हो गए, so, net practice ही नहीं करनी है, directly one day खेलते, कुछ students ऐसा सोचते हैं, मैं हम test ही नहीं लिखते, test में कम marks आ गए, तो मैं demotivate हो जाऊंगा, मतलब ऐसे बोलने जैसे है, कि मैं net practice ही नहीं करूंगा, मैं directly match खेलता हूं, net practice में गडबड की तो, चलेगा क्या बताओ ऐसे, so, test तो उसके लिए ही है न, okay, so, यह याद रखोगे, कि continuous positive सोचना है, negative situation में भी positive सोचना पड़ेगा आपको, तो फिर आप कुछ भी achieve कर सकते हो, confirm, अभी कल से कोई आज से ही, कोई negative बोला न, मैं मुझे यही नहीं आता, मैं मराथी मिडियम से ही हूँ, इसलिए मेरा BCR स्टॉंग नहीं है, एक एक सिच्च बहुत सारे situations बता थे, तो वो क्या हुआ, excuses देना हुआ, मराथी मिडियम वाले chartered accountants नहीं हुए, क्या फिर, मैं खुद मराथी मिडियम वाली हूँ, तो यह कुछ excuses आप नहीं दे सकते, मेरी BCOM की exam आई थी, इसकी जैसे, सारे CA BCOM भी है, तो उनका भी same ही हो रहा था न, BCOM and CA की पढ़ाई, तो अलग ऐसे कुछ नहीं हो रहा आपके साथ, जो problems आपको आ रहे है, वो CA हो गए, उनको भी आए थे, फिर उन्होंने क्या किया उस time, वैसे यह आपको करना है, कुछ भी excuse नहीं चाहिए, ठीक है, second daily basis पे सारे subjects करने है, यह आप करते हो क्या, या full day एक subject ले रहे हो, हाँ, ठीक है, combination कर रहे हो न, फिर ठीक है, slot of two hours करने है studies के, and 15 minutes का break लेना है, ऐसे आप करते हो, या at a stage बेट रहे हो, break ले रहे हो, हाँ, वो बता नहीं पढ़ता है, हम वो लेते ही है, 15 minutes study करके, two hours का break, ऐसे हो रहा है क्या, नहीं न, three hours को, कितने students, three hours बेट सकते हैं, स्टार्टिंग के लिए, मैंने two hours का slot रखा है, बट अगर three hours possible है, तो try करो, क्योंकि हमारे paper, three hours के होते हैं, तो three hours एक जगर पे बेटना, without mobile, ओके, ये भी practice होनी चाहिए, ये मैंने already बताया था आपको, कि आपको schedule करना है, your breakfast, lunch, dinner timing, sleeping timing, ओके, ये करो हाँ, ये बहुत important है, again check करो, जो successful लोग है, उनका daily का routine कैसे होता है, कभी कुछ भी करते हैं, क्या वो हो, या fix timing होते हैं, fix timing, then cut off unnecessary social media, completely, मैं five minutes देखता हूँ, अगर आण नहीं, बिल्कुल भी नहीं, okay, completely लिखा है मैंने, follow किया है, all India rankers, stoppers, CA final के students के पास, तो वो डबबा वाला phone रहता है, okay, जिसमें, मतलब, smartphone नहीं use करते हैं, इतना आप वो, concentration से पढ़ाई करनी होती है, कुछ भी distraction नहीं चलता है, क्या करते हो social media पे, दूसरों के life में क्या चल रहा है, उससे क्या फ्रेश होते हो, क्योंकि 10-15 minutes के break में, मैं library में भी देखती हूं, Instagram स्क्रोल करना, Facebook चेक करना, तो दूसरों के life में क्या, चल रहा है, यह देख्या आप फ्रेश हो जाते हो, 10-15 minutes के break में, तो यह completely off करना है, कुछ भी वहाँ पर important नहीं मिलने वाला है, आपका जो admit card आने वाला है न, उसका notification इंस्टाग्राम पर चेक करने की ज़रूरत नहीं है, ओके, फ्रेंड से वगरा पता चल जाता है, ठीक है, यूट्यूब पे भी आपको अगर वीडियो देखने है, तो वो revision lectures के देख रहे हो तो ठीक है, second motivational video, बट उसका timing बताओ कितना होना चाहिए, 2 घंटे का एक motivational video देखा, correct, 5 to 10 minutes वाले भी वीडियो रहते हैं, वो 10 minutes अच्छा लगता है, उसके लिए आप देख सकते हो, so 10 minutes time चाहिए आपका, and revision lectures अगर है तो ठीक है, बट बाकी के वीडियो अभी देखने की general knowledge के अभी जरूरत नहीं है, ये मैं सिफ 45 days के लिए बोल रहे हूँ, 45 days, all days are working days, ऐसे याद रखो, calendar में red होगा Sunday को, बट हमारे लिए red नहीं है, and result के बाद बताओ, exam के बाद results के दिन तक, all days are Sundays for you, okay, महाँ पर black होगा, आपके लिए red है, okay, so सब time pass करना है, बट वो थोड़ा साम postpone कर है, so 12-14 hours आप निकाल ही सकते हो, अगर ये सब follow की आपने studies के लिए, study hours बढ़ गए, तो ही ये solving practice 3-5 times हो जाएगी, आज कितने students को लग रहा है कि मैम, और practice हो जाती, तो और mark बढ़ जाते test में, सब को ही लग रहा है, so वो और practice के लिए study hours बढ़ाना, इतना एक ही option है, करे, so ये follow करो, completely मतलब completely, uninstall किया तो भी चलेगा, आपको लगता है कि 5 minutes सी देख रहा है, क्या होता है, आप उसके ही बारे में think करते रहते हो फिर, ओके, और फिर negative thing, आरे ये तो हुमने गया है, ये तो intermediate के class में बेठा है, हम तो ये ही पर है, ये सोचके कुछ भी नहीं होने आला है, so completely uninstall करो, compare करके कुछ भी नहीं होता, next exercise and meditation on daily basis, ये required है, नहीं तो हम main exam में भी बीमार पढ़ गए, तो कुछ फाइदा नहीं, so exercise के लिए 15 minutes, आधा गंटा तो निकाल सकते हो, morning walk, evening walk, 15 minutes का, 20 minutes का, and meditation at least for 5 minutes, आपको improvement डिखेगा, उससे, ये required है सब, imagine your goal daily, ये मैंने बता है, continuous आपको सिर्फ 45 days के लिए, पूरा आपको सिर्फ committed to CA foundation results, बाकि कुछ भी दिमाग में नहीं आना चाहिए, इतना आप committed रहोगे, तो ही result आने आला है, eat healthy food and take adequate sleep, कितने students sleep compromise कर रहे हैं, या नीन भी नहीं आती, नीन नहीं आती वाले हाथ उपर करो, एक दो तीन, four five, one two three four five six, ज्यादा आती है, okay, okay, मतलब आप tension ले रहे हो, क्या, okay, मतलब नीन नहीं आती, मतलब लेट नीन आती है, फिर लेट उठते हो, ऐसे वाला नहीं, नीनी तीन चार घंटे की है, okay, okay, so, आपके हर एक को अलग-अलग आवस की required sleep है, वो आपको पता होगा, तो उतनी sleep required है, okay, and last day, exam के days में भी, आपको ऐसे नहीं करना है, three to four hours से, okay, students बताते, मैं एक्जाम में नीन आ रही थी, okay, क्योंकि दो गंटे ही नीन्द हुई थी, तो वो बहुत गलत है, फिर क्या फायदा हुआ, दो गंटे ही सो लिया, बहुत पढ़ाई की, and मैं एक्जाम में तो सो रहे थे, तो कुछ पायदा नहीं हुआ, and junk food, पूरा avoid करो, जितना possible है, उतना avoid करो, पढ़ा, फिर क्योंकि 10-15 days, कुछ पढ़ाई नहीं हुई, फिर क्या, exam ही skip करनी पढ़ी, so ये भी उतना ही important है, मेरी पढ़ाई तो पूरी हो गई है, बट मेरा health ही नहीं है अच्छा, तो मैं कैसे exam लिक हूँगी, so ये सब भी उतना ही important है, so ये daily इसमें आपके changes होने चाहिए, आप सब students आराम से कर सकते हो, सिर्फ इतने छोटे-छोटे changes करो, so thank you very much for attending the session, ये सब guidance आपको देना था, अभी किसी को individually मुझे से बात करनी है, तो कर सकते हो, किसी को अभी doubts पूछने हैं क्या, ओके, क्या करना है समझ में आ गया, जो नहीं कर रहे थे, वो आज से start करो, जो कर रहे थे उसको continue करो, and all the best for your exam, yes, online students, आप मुझे call पे doubt पूछो आपके, या whatsapp करो, आपके पास number होगा मेरा, आप literacy कें बापके बादाने, बाले के बाद सकती हाँ पासके मेरा,